radheradhe दोस्तों, housiethings में आपका स्वागत है। आज हम आपको 5 और 6 नंबर laddugopal के लिए ये धोती ड्रेस बनाना बताएंगे। इसे बनाना बहुत ही इजी है। इसे हमने बहुत ही सरल तरीके से बनाना बताया है। अगर आप ये बनाना चाहते हैं तो वो वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। ये हम 6 नंबर laddugopal को पहना रहे हैं, ये 5 को भी आ जाएगी। देखिए, इसमें हमने डोरी का यूज़ नहीं किया है, ना ही हमने इसमें इलास्टिक डाली है। इसमें हमने बेलक्रो लगाया है। अगर आपके पास बेलक्रो नहीं है तो आप डोरी भी डाल सकते हैं। इस तरह से हम धोती पहनाएंगे और ऊपर से हम ये चोली पहनाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जाके क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। देखिए, इसमें हमने पीछे बेलक्रो लगाया है। इसमें भी अगर आप डोरी लगाना चाहते हैं तो डोरी लगा सकते हैं। इस तरह से हम ये ड्रेस पहनाएंगे। देखिए, हमारे लड्डू गोपाल जी कितने सुंदर लग रहे हैं। इसे बनाने के लिए हमने ये कॉटन का कपड़ा लिया है। 5 इंच लंबाई रखी है और 5 इंच ही हमने इसकी चौड़ाई रखी है। ऐसे हमने 2 पीस लिए हैं। ये देखिए, सेम मेजरमेंट के हमें 2 पीस लेने हैं। अब इस तरह से एक के ऊपर एक रखेंगे, अच्छे से सेट कर लेंगे। अब इसे बीच से फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब हम एक इंची टेप से नापेंगे कि इसकी लंबाई कितनी है। इसकी लंबाई है 7 इंच, तो हम 6 इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह से हमें निशान लगाना है 6 इंच पर। अब इधर थोड़ी सी हम गुलाई देंगे इस तरह से। ऐसे गुलाई दे के हमें इसे कट करना है इस तरह से। देखिए, हमने इसको कट कर दिया है। ये देखिए, एक साइड से ये गोल हो गया है। अब ये दोनों पीस हम अलग अलग रखेंगे। अब हम गोटा लेस लेंगे और उसकी किनारे पे इसे इस तरह रखेंगे कि आधा ऊपर रहे आधा नीचे, और इसके ऊपर अब हम सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हम दूसरा पीस भी कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, हमने दोनों में सिलाई लगा दी है। अब हम एक लेस लेंगे इस तरह से। आपके पास लेस नहीं हो तो गोटा भी लगा सकते हैं। और इस तरह रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हम इसमें भी लगाएंगे। देखिए, दोनों पीस हम बराबरी से तैयार करते जा रहे हैं। अब एक लेस और लेंगे और इसे भी रखेंगे इस तरह से, और इस पर भी हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही इसमें भी करना है। देखिए, दोनों पीस हमने इतने कंप्लीट कर लिए हैं।
अब हम बगल से इसमें प्लेटें बनाएंगे इस तरह से। तो प्लेटें हमें ऐसे अंदर की साइड बनानी है। ये देखिए हमने प्लेटें बना ली हैं। अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। देखिए एक साइड हमने सिलाई लगा ली है। अब इसी तरह से हम दूसरे तरफ भी प्लेटें बनाएंगे। इस तरह से प्लेटें बना लेनी है और अब हम इसके ऊपर भी सिलाई लगाएंगे। इसे थोड़ा पास में करेंगे। अब हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। देखिए इसमें हमने सिलाई लगा दी है। ऐसे ही हम ये दूसरा पीस भी कंप्लीट करेंगे। देखिए दोनों पीसों में हमने सिलाई लगा दी है। ये दोनों कंप्लीट कर लिए हैं। इस तरह से आएगा कुछ लुक। अब इसके ऊपर इसे ऐसे रखेंगे और इधर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए हमने दोनों पीस को ज्वाइंट कर लिया है, सिलाई लगा दी है। अब हम एक कपड़ा और लेंगे। इसकी लंबाई ली है हमने 4 इंच और चौड़ाई ली है 2 इंच। अब इसे बीच से ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब हम इसमें निशान लगाएंगे। एक साइड हम इसे चौड़ा रखना है और एक साइड पतला रखना है। तो स्केल से ऐसे रखेंगे और अब हम निशान लगाएंगे। ये देखिए हमने निशान लगा लिया है। अब हम इसको कट कर देंगे। इसे हमने कट कर दिया है। अब इसके दोनों तरफ हम ये गोटा लेस लगाएंगे। जैसे हमने ड्रेस में लगाई थी वैसे हम इसमें भी लगाएंगे दोनों साइड। इसमें हमने गोटा लेस लगा लिया है। अब नीचे तरफ भी ऐसे ही गोटा लेस लगाएंगे, इस तरह से रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। इतना हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। अब एक लेस और लेंगे और इसके तीनों तरफ अंदर से लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से कंप्लीट करेंगे और इसे थोड़ा सी हम इसमें प्लेट बनाएंगे इस तरह से और इसके सेंटर पर रख के सिलाई लगाएंगे। सेंटर पर रख के हमें सिलाई लगानी है। देखिए इतना हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। जो ऊपर एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। इसे हमने इतना कंप्लीट कर लिया है। अब देखेंगे कि इसकी कमर कितनी है, 4.5 इंच है। तो इसकी थोड़ी एक दो प्लेट हम खोल लेंगे और इसकी कमर हम 5 इंच रखेंगे। अगर 4.5 इंच है तो ये 5 नंबर को आएगी और 5 इंच कमर 6 नंबर laddugopal को आएगी। अब हम एक पट्टी लेंगे 2 इंच चौड़ी, इस तरह से लेंगे, इसे फोल्ड करेंगे।
बीच से फोल्ड किया और इधर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। अगर आप नेफा बनाएंगे तो इसमें हम थोड़ी चौड़ी पट्टी लगानी होगी। इस तरह से रखेंगे, सिलाई लगा दी है। अब इसको हम फोल्ड करेंगे और इधर से भी सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसके ऊपर लेस लगाएंगे। अगर लेस लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। देखिए हमने इसमें लेस लगा दी है। इस तरह से ये हमारी कुछ बन गई है। देखिए इस तरह से धोती बन जाएगी। अब हम इसमें वेलक्रो लगाएंगे। देखिए एक इस तरह से खींचेंगे और एक पार्ट इसके ऊपर साइड लगाना है। इस तरह से इधर सिलाई लगा देंगे और दूसरा वाला पार्ट लगाएंगे हम इधर इसके नीचे। इस तरह से हमें ये धोती कंप्लीट हो गई है। अब हम चोली बनाना बताएंगे। उसके लिए हमने एक ये पट्टी ली है, इसकी लंबाई ली है हमने 30 इंच और चौड़ाई ली है इसकी हमने 3 इंच। चौड़ाई 3 है और लंबाई 30 इंच है। अब हम इस पट्टी को फोल्ड करेंगे। इस तरह से फोल्ड करना है और हमें सिलाई लगानी है। इसमें देखिए हमने सिलाई लगा ली है इस तरह से। अब इसके ऊपर हम पतली सी लेस लगाएंगे। लेस नहीं है तो गोटा भी लगा सकते हैं या कुछ भी नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसमें प्लेटें बनाएंगे। इसे थोड़ा फोल्ड करेंगे और इस तरह से हमें इसमें प्लेटें बनानी है। देखिए छोटी छोटी सी प्लेटें बनाएंगे और ऊपर साइड हम सिलाई लगाएंगे। देखिए हमने इसे इतना कंप्लीट कर लिया है। अब इसके ऊपर हमें गोटा लेस लगानी है। हमने इसमें गोटा लेस लगा ली है। अब हम एक पट्टी और लेंगे। इसकी लंबाई ली है हमने 9.5 इंच और चौड़ाई ली है इसकी हमने 2.5 इंच। अब इसके दोनों तरफ हमें फिर से गोटा लेस लगानी है। ये देखिए गोटा लेस आधी ऊपर रखेंगे, आधी नीचे रखेंगे और अब हम सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड लगानी है। इसे हमने इतना कंप्लीट कर लिया है। अब हम साइड से प्लेटें बनाएंगे इस तरह से। अब दूसरी साइड भी प्लेटें बनानी है। अब दोनों को ऐसे मिलाएंगे और इधर नीचे तरफ सिलाई लगा देंगे इसे जॉइंट करके। इधर हमने इसमें सिलाई लगा दी है और जो हमने पट्टी कंप्लीट की थी उसके सेंटर में भी इसे लगा दिया है। अब हम वेलक्रो लेंगे और इसे भी इसके दोनों तरफ लगा देंगे। ये देखिए हमारी ड्रेस बन गई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें। Thank you.